What's going on guys, RG here. मैं आ गया हूँ आप लोगों से बात करने के लिए इंडियन आइडल के बारे में। हर साल की तरह इस सीज़न में भी हम आपके साथ कुछ ना कुछ रिव्यूज़ अपने शेयर करते रहेंगे, लेकिन इस बार जो दो एपिसोड्स आए हैं सैटरडे और संडे को, इन्होंने मुझे काफ़ी अजीब सी सिचुएशन में लाके खड़ा कर दिया, क्योंकि मैं हमेशा मानता हूँ कि इंडियन आइडल हो, सारे गामा हो या कोई भी टीवी रियलिटी शो हो, they just use the contestants to earn the money. ठीक है, सिंपल सी बात है, ये रियल फैक्ट है। और इस बार कुछ कंटेस्टेंट्स ऐसे थे जिन्होंने लिटरली बहुत ज़बरदस्त गाया, और लेकिन इस बार इन्होंने ना बड़ा एक स्मार्ट मूव करा है कि ऑडिशंस ही लिमिटेड दिखाए हैं, असली ऑडिशंस नहीं दिखाए। या तो ये बहुत ज़्यादा फ़नी चले जाते हैं कि हाँ फ़नी वाला ऑडिशन दिखाओ, किसी की बेइज्जती करो और उसको बाहर कर दो, या फिर ये दिखाते हैं कि हाँ बहुत ही ज़्यादा कमाल सिंगर है, बहुत ज़्यादा तैयार सिंगर है, या जिसके पास थोड़ा बहुत खुद का फ़ैन बेस है। अब जैसे काफ़ी कंटेस्टेंट्स ऐसे आते हैं, जैसे लास्ट ईयर ऋषि सिंह को देख लो, he he was a good singer and he won he won it actually. तो इस तरीके का सिस्टम हमें देखने को मिलता है। लेकिन जो गलत हुआ था लास्ट टाइम वो हुआ था RITO RIBA के साथ। डिजर्विंग सिंगर होने के बावजूद he was not getting that much of support, तो वो एक एक्चुअल फैक्ट था। एंड अगर हम यहाँ पे बात करते हैं इस सीज़न में MENUKA POUDEL, जो कि मतलब एक कमाल की लड़की है, मतलब she is such a bright singer, जिनके गाने को सुनने के बाद मैं भी भर गया था, मतलब मेरी भी आंखों में आंसू थे। मैंने सुना इनको गाते हुए, मतलब मेरे मेरे दो चार दस मिनट के लिए रोंगटे खड़े, सब सब कुछ ब्लर, मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ चल रही थी, I am listening to a divine voice. And अगर हम बात करें जनरली हम नेहा कक्कड़ को पिछले कुछ सीज़न से किसी भी फालतू पे फालतू की बात पर रोते हुए देख रहे थे। अगर हम बात करें यहाँ पे जजेस, मतलब लिटरली पता लग रहा था कि SHREYA GHOSHAL, मतलब she she loves music. Shreya SHREYA GHOSHAL का मतलब म्यूज़िक है इंडिया में। अगर हम इंडिया में म्यूज़िक की कोई डेफिनेशन देंगे तो वो SHREYA GHOSHAL हो सकती है। तो वो the music, the other name of music in India is SHREYA GHOSHAL, I would say that. And literally the same goes for KUMAR SANU sir as well. तो मतलब अगर इन दोनों की मैं बात करूं, SHREYA GHOSHAL ma'am moved was moved so much that कि इतना प्योर सिंगिंग ना तो उन्होंने कभी सुना। और ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ, ये सिंगिंग जो हमने कल MENUKA POUDEL जी की सुनी है, वो हमने सुनी है, वैसी सिंगिंग्स हमने सुनी है कि जब इनिशियल टाइम्स होते थे ना, इंडियन आइडल के ऑडिशंस आते थे, कोई एक विरला ही कंटेस्टेंट आ गया जिसने आके गा दिया, मतलब इतना प्योर, इतना जेन्युइन, मतलब what a voice. लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ ना इंडियन आइडल के बारे में बताता हूँ। इंडियन आइडल का मतलब होता है कि Milk money from the contestants. उनका सिंपल फंड है। उन्होंने बाद में शोज से भी इंडियन आइडल को शो, इंडियन आइडल के कंटेस्टेंट को शोज दिला के भी पैसे कमाने, वही सब चलेगा। यहाँ पे अगर हिमेश रेशमिया बैठे होते तो वो बोल रहे होते कि मैं मेनुका से गाना गवाऊंगा, और वो अपने चैनल के ऊपर बहुत से नए सिंगर्स को मौका देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, वो कर रहे हैं आज की डेट में, अच्छी चीज़ है वो, वो बहुत ज़रूरी है। ये इस तरीके का कंटेस्टेंट को सपोर्ट मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पर लेकिन यहाँ पे किसी ने वैसा नहीं बोला। ऑनेस्टली आप में से कितने लोगों ने ये ऑडिशन देखा है मुझे नहीं पता, लेकिन कितने लोगों ने ये ऑडिशन नहीं देखा मुझे उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ये जो कंटेस्टेंट है, इस कंटेस्टेंट का ये परफॉर्मेंस देख के आपको ये पता चलेगा व्हाट इज़ एक्चुअली म्यूज़िक। मतलब इतना प्योर वोकल्स, इतने प्योर म्यूजिकलिटी हम मैंने नहीं देखी अपनी लाइफ में। मतलब most emotional moment for me in this audition was when she was checking the sound. मतलब द जितनी प्योरिटी से उन्होंने साउंड चेक किया, the way she brought in that purity into her voice was commendable guys, commendable. कोई मैच ही नहीं है उस चीज़ का। इट वॉज एक्सेप्शनल। मतलब लिटरली मैं अ, सिर्फ शाउट आउट देना चाहूँगा MENUKA POUDEL जी को कि आपने इतना कमाल गाया है। भगवान करे हमें आप जैसे सिंगर्स मिलते रहें। And honestly we are here to give shout outs to the new upcoming talent of India. और हमें हर बार कंटेस्टेंट्स में से कुछ कंटेस्टेंट जो ऐसे लगते हैं जिनको लिटरली पीआर टीम नहीं मिलेगी, जिनके पास पीछे फाइनेंशियल बैकग्राउंड उतना स्ट्रांग नहीं है कि उनको पीछे से पीआर लगा के फेमस कर सके, क्योंकि कुछ आते हैं रिच कंटेस्टेंट्स और वो गलत नहीं है, वो अपनी पीआर वगैरह करके अपना काफ़ी ग्रोथ कर जाते हैं। लेकिन हम यहाँ पे उन कंटेस्टेंट्स को सपोर्ट करने के लिए हैं जो एक्चुअल में जिनके पास पीआर टीम नहीं है या जिनको हम मतलब कोशिश कर सकते हैं एक प्लेटफॉर्म जो कि हमारे पास आज की डेट में है, REACTION BY RG और REVIEW BY RG पे हम उन कंटेस्टेंट्स के बारे में बात करें, लोगों तक उनको पहुंचाएं और लोगों को पता चले जो इंडियन आइडल इस टाइम पे नहीं देख रहे हैं। कुछ लोग इंडियन आइडल से रूठे हुए हैं, कुछ लोग इंडियन आइडल को इस टाइम पे सीरियसली नहीं लेते, क्योंकि इंडियन आइडल हो या कोई भी रियलिटी शो हो, बहुत से लोग उन चीज़ों को सीरियसली नहीं ले रहे हैं क्योंकि बहुत बनावटीपना आ चुका है पिछले कुछ सीज़न से। तो उस वजह से वो जो लोग हैं ना, उन तक अगर हम किसी तरीके इन कंटेस्टेंट्स को पहुंचा सकें जो एक्चुअल कदर करते हैं म्यूज़िक की, वहाँ तक पहुंचाना इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं सिर्फ यही चाहूँगा आप मेरी ये वीडियो लोगों तक लेके जाओ, और मैं चाहूँगा कि हम, अ, ऐसे कंटेस्टेंट को सपोर्ट करें जिन्होंने कमाल गाया, और लिटरली कोई सिंपथी नहीं है just because she is blind, तभी मैंने उसके बारे में बात नहीं करी, बिल्कुल एंड में बात कर रहा हूँ। Just because she is blind we are not supporting her, just because she is blind, she is not a good singer over there. She is genuinely a good singer. तो हमें उनकी सिंगिंग को सपोर्ट करना है, हमें उन्हें सिंपैथी नहीं देनी है, ना ही शायद उन्हें सिंपैथी चाहिए, ठीक है। तो सिंपैथी मत देना, बस सपोर्ट कर सको तो दबा के सपोर्ट करो। जो जो कंटेस्टेंट मुझे लगेगा कि हाँ मेरे को अच्छा लगा है या मुझे लगता है कि हमें सपोर्ट करना चाहिए, आप भी अपने कमेंट्स में लिखना कि किस कंटेस्टेंट के बारे में आप चाहते हो कि मैं बात करूं, मैं बात ज़रूर करूंगा। And very fine singer MENUKA POUDEL ji, great shout out, best of luck for the season and I hope Indian Idol में इस बार हमें इनकी तरफ से कमाल के गाने सुनने को मिलेंगे। I hope नहीं, पक्का ही मिलेंगे। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड प्यार देते रहो।